नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। इस रिपोर्ट में बात कर रहे हैं हम एक ऐसी धमकी को लेकर जिससे पूरा यादव परिवार घबरा चुका है। जी हाँ, अखिलेश यादव की बात हम कर रहे हैं। अखिलेश यादव को यहाँ पर एक ऐसी धमकी मिली है जिससे अब वो खुद परेशान है और साथ ही साथ उनका पूरा परिवार भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुका है। यहाँ पर आज़म खान जेल से नहीं निकलवा पा रहे हैं उनको और साथ ही साथ यहाँ पर लोग जो है, जो समर्थक है आज़म खान के, उनके सवाल यहाँ पर खड़े हो रहे हैं कि आखिरकार क्यों अखिलेश यादव कुछ बोलते हुए नजर नहीं आ रहे, क्यों वो कोई फैसला नहीं ले रहे हैं, क्यों आज़म खान की रिहाई नहीं करवा रहे। तो बस उसी चीज़ को लेकर एक समर्थक ने कुछ ऐसा कर दिया जिसको सुनकर आप लोग चौंक जाएंगे। यहाँ पे ये चौंका देने वाली खबर हम आपको बता रहे हैं, तो इस वीडियो में आप ज़रूर देखिएगा कि आखिरकार यहाँ पर उस समर्थक का नाम क्या है और समर्थक ने क्या ऐसी चीज़ कर दी जिससे अखिलेश यादव काफ़ी ज़्यादा डर चुके हैं।
बता दें कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव को पीलीभीत के समाजवादी छात्र सभा के जिला उपाध्यक्ष पूर्व नगर अध्यक्ष आरिश खान अजहरी ने खून से एक पत्र लिखा है। इस पत्र के जरिए यूपी में आज़म खान का मुद्दा उठाया गया है। इसमें कहा गया है कि आज़म खान के मामले में किसी बड़े स्तर के नेता ने कोई सवाल नहीं उठाया है, जो दुर्भाग्यजनक है। आरिश खान अजहरी ने पत्र की शुरुआत पर शेर से किया कि मोहब्बत भी आपसे तो शिकायत भी आपसे, मोहब्बत भी आपसे तो शिकायत भी आपसे। उसके बाद उन्होंने लिखा कि पिछले 25 महीने से हमारे नेता आज़म खान के खिलाफ जो अत्याचार हो रहे हैं उसके खिलाफ किसी बड़े नेता ने आंदोलन नहीं किया है और नेता प्रतिपक्ष रहते हुए भी अखिलेश यादव ने कोई आंदोलन नहीं किया। इस बात से खफा आरिश खान अजहरी ने लिखा खून से पत्र लिखा है। ये पत्र बीते रविवार को लिखा गया। आरिश ने सिरिंज के जरिए अपने हाथ से खून निकाल कर ये पत्र लिखा और अखिलेश यादव को स्पीड पोस्ट से भेज दिया। आरिश पूरनपुर का रहने वाला है और बीए फाइनल ईयर का छात्र है और तहसील के पास एक दुकान पर टाइपिंग का काम करता है। सपा कार्यकर्ता आरिश खान अजहरी ने बताया कि मैंने अपने पत्र में आज़म खान की रिहाई को लेकर लिखा है। जब बड़े नेता के साथ ये हो रहा है तो हम छोटे कार्यकर्ता के साथ क्या ही होगा। उन्होंने आंदोलन कर आज़म खान को रिहा करने की मांग की है। तो वहीं।
जैसे कि आपने इस खबर में देखा ही कि जो सपा के समर्थक है, महज जो थर्ड ईयर बीए के स्टूडेंट है, उन्होंने अपने खून से एक चिट्ठी लिखकर अखिलेश यादव को भेजी थी, जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही मांग थी, आज़म खान को जल्द से जल्द रिहाई कराई जाए। तो इससे तो मालूम चलता है कि आज़म खान के समर्थक उनके लिए कितने ज़्यादा बेताब है उनको बाहर निकलवाने के लिए। उन्होंने कहा कि बड़े नेता के साथ जब ऐसा किया जा रहा है तो हम तो फिर भी बहुत छोटे नेता हैं, हमारे लिए तो पता नहीं क्या कुछ नहीं होगा। तो इस तरीके से जो पार्टी के लोग हैं, जो समर्थक हैं, जो सहायक है वो लगातार अखिलेश यादव से टूटते जा रहे हैं, पार्टी से दूर होते जा रहे हैं। तो अखिलेश यादव को यहाँ पर यही समझने की जरूरत है कि आखिरकार किन रणनीतियों पर फिर से काम किया जाए और पूरी बिखरती पार्टी को संभाला जाए। अब आपकी क्या राय है ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9news।